आखों को और पूरे शरीर को शिथिल करने वाली, रिलाक्स करने वाली, इस विधी में आपका स्वागत है. यह विधी मुख्यत आखों पर केंद्रित है, जैसे ही आखें शिथिल होती हैं, रिलाक्स होती हैं, तब पूरे शरीर पर यह रिलाक्जेशन एक लहर की भाती फैल जाता है. यह विधी आखों में तनाओ की गठानों को खोलती है, आखों में उर्जा के प्रभाह को सामान्य करती है, और आखों में होने वाली कई बिमारियों से हमारा बचाओ कर सकती है. आराम देह इस्थिती में लेट जाएं, यह समय पूर्ण तया आपका है. अपने आपको शिथिल होने की पूरी अनुमती दें, स्वतंत्रता दें. इस विधी में पूरे समय आप इस आवास के साथ रहेंगे जाके हुए. यह आवास आपका मार्ग धर्शन करेगी, सुझाव देगी. यह आवास आपको अब पूरे शरीग को किसी प्रत्यंचा की भाती तानने के लिए आमंत्रत करेगी. पैरों को तानने के लिए पैरों की उंगलियों को सर की दिशा में खीचें. पैरों की उंगलियों को सिर की दिशा में खीचना शुरू करें, हातों की मुठियों को भीच लें, जोर से कसलें, और हातों को पैरों की दिशा में खीचें. पेट को कड़ा कर लें, दातों को भीच लें, आखों और भों की मास पेशियों को संकुचित कर लें. इस प्रकार पूरे शरीर को ताने तानते जाएं तानते जाएं थोड़ा और थोड़ा और पूरा शरीर तनाव से भर गया है और एकदम शरीर को धीला छोड़ दें शरीर को धीला छोड़ दें जैसे कोई तीर प्रत्यंचा पर चड़ कर छूट गया हो ऐसा हम एक बार और करेंगे पूरे शरीर को तानना शुरू करें पैरों को ताने, हातों की मुठियां भीच लें पेट को कड़ा कर लें चेहरे की मास पीशी को संकुचित करें उन्हें खीचें और इस टेंशन को इस तनाओं को एक पीक पर ले जाएं खीचें पूरी बाड़ी को खीचें खीचें कीचें होल्ड करके रखें Tense, Tense, Tense and Relax पूरी बाड़ी को ढिला छोड़ दें जैसे ही शरीर शितिल होता है उसमें प्रेट्न रहित effortless जागरुकता का जन्म होता है और इस सहज जागरुकता और relaxation का समन्वय पूरे समय हमारे साथ होगा अब यह आवाज आपको आमंत्रित करेगी अपना ध्यान अपनी दोनों आँखों पर ले आए आँखों को देखें महसूस करें भीतर से बाहर से आँखों की गुलाई आईब्रोज आँखों के उपर की स्किन आँखों की पुतलिया दोनों आँखों को महसूस करें अब यह आवाज आपको आँखों को जपकाने के लिए आमंत्रित करेगी आँखों को फलिकर करना है उन्हें खूलना है और बन्द करना है आँखों को जपकाना शुरू करें आँखों को जपकाए थोड़ा तेजी से जपकाए आखे खुल रही है बंद हो रही है कंटीनियूसली प्रक्रिया को थोड़ा तेज करें आँखों को जपकाएं जपकाएं और अब आँखों को भीच लें जोर से आँखों के आसपास की सारी मास्पेशियों को संकुचित कर लें और इसे एक शिखर के और ले जाएं इस तनाओं को टेंस टेंस इसको थोड़ी दिर hold करके रखें और अब बहुत ही धीरे धीरे आखों को खोलना शुरू करें बहुत धीरे धीरे जैसे कोई पुश्प खिलता हो अपना समय ले एक एक सम्वेद्रा जो इस समय हो रही है उसे notice करें और बहुत धीरे धीरे आखों को खोलें मास पेशियों के तनाओं को ढीला करें आखें समय बंद रहेंगी और ये देखें कि जिस तरह आप मास पेशियों को ढीला छोड़ने लगते हैं यह relaxation पूरे शरीर में पैरों की उंगलियों तक खाथों की उंगलियों तक फैलता जाता है एक बार और आखों को जपकाएंगे आखों को जपकाना शुरू करें तेजी से जपकाएं और थोड़ा तेज और अप आखों को भीच लें कसके एक तनाओ का निर्मान होने दें खोल्ड करकर रखें इसे और बहुत धीरे धीरे अपना समय लेते हुए इसको धीरे धीरे धीला छोड़ना शुरू करें और आप देखें कि ये रिलाक्जेशन पूरे शरीर में एक लहर की भादी फैल रहा है पेट को धिला छोड़ दें धीरे धीरे मास पीशों को रिलाक्स होने दें अब आखों के लिए एक बहुत ही छुटा सा गायाम है आखें आपकी समय बंद रहेंगी मध्य से आखों को धीरे धीरे उपर की और ले जाएं आखें बंद हैं और बहुत धीरे धीरे नीचे की और लेकर आएं और मध्य में ले आएं आखों को एक बार और धीरे धीरे उपर की तरफ ले जाएं मध्य में लाएं और धीरे धीरे नीचे की और मध्य अब आखों को दाई और ले जाएं राइट साइड, सेंटर और अब लेफ साइड के उड़े जाएं धीरे धीरे से मद्ध में ले आएं एक बार और इसे रिपीट करें राइट साइड सेंटर लेफ साइड सेंटर और अब आँखों को घुमाना शुरू करें बहुत धीरे धीरे गोलाकार चार वर्तुल एक दिशा में आप घुमाएं आँखों को और चार बार उसके विप्रित दिशा में बहुत धीरे धीरे आँखों को घुमाना है गोलाई में घुमाना है वर्तुल में घुमाना है और इस प्रक्रिया में जो भी सम्विदनाएं आप महसूस कर रहे हैं आखों में उसे देखना है हो सकता है मास पेशों में खिचाओ या तनाओ महसूस हो अब आखों के दिशा को बदल दें वर्तुल के दिशा को बदल दें विप्रीद दिशा में आखों को घुमाना शुरू करें बहुत धीरे धीरे और अन्तिम बार आखों के रिलाक्स कर ले अपना ध्यान आखों पर ही रखें हम जिस और अपना ध्यान अटेंशन लेकर जाते हैं उर्जा, एनर्जी उस और बहने लगती है अपना ध्यान श्वास पर ले आएं और ऐसा भाव करें कि आप अपनी श्वास को आखों की और दिशा दे रहें भीतर जाती श्वास ना आक से होती हुई ना सिका से होती हुई आखों की और जा रही है और जब आप श्वास ले रहे हैं तो यह भाव करें इस श्वास के साथ प्राण वायू आपकी आँखों की और बह रही है आपकी आँखों को उरजावान और सशक्त कर रही है और बाहर जाती श्वास आपकी आँखों की सारी समस्याओं को बाहर लेकर जा रही है श्वास में दिशा और इस भाव को पिरो दें श्वास में कोई बदलाव न करें श्वास सहच चल रही है बिना किसी तनाओ के सिर्फ उसे आँखों की और दिशा दे और ये भाव की भीतर जाती श्वास प्राण वायू उर्जा को लेकर आँखों को तरो उताजा कर रही है और बाहर जाती श्वास आँखों की सभी समस्याओं को तनाओं को बाहर की और विदा कर रही है श्वास को भीतर लिते जाएं आँखों की और और बाहर जाती श्वास बीतर जाती श्वास उर्जाबान श्वास बाहर जाती सभी तनाओं का विसर्जन करती श्वास और एक बार और आँखों की और श्वास लें और बाहर जाती श्वास के साहाथ सभी तनाओं को विसर्जन करें इस समय आपका शरीर श्थिल है आप आसपास की सभी आवाजों से बिना किसी प्रेत्न के जुड़े हुए हैं शरीर मन के नियंतरन से इस समय पूरी तरह मुक्त है शरीर का वजन महसूस करें और अब ऐसा भाव करें आपने एक नर्म मुलायम मकमली सौफ्ट छोटा सा तक्या लिया है पिलो और इस पिलो को आपने दाई आँख के ठीक पीछे रख दिया है आपकी आँखें पूरी तरह सुरक्षित है आपने इस तक्या को राइट आई के ठीक पीछे रख दिया है बहुत धीरे से और अब राइट आई के दाईयां के सभी तनाओं को इस तक्या पर छोड़ दे आपकी आखें पूरी तरह सुरक्षित है आख को ढीला छोड़ते जाएं इस तक्या पर इस सौफ्ट तक्या को महसूस करें आखों का वजन इस तक्या पर महसूस करें आपकी आखें राइट आई शिथिल हो रही है रिलाक्स हो रही है दाई आख रिलाक्स हो रही है शिथिल हो रही है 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 रही ह तंत्रतादे शिथिल होने की, रिलाक्स होने की, आख के भाग को पूरी तरह इस्तकिये पर छोड़ते चले जाएं, छोड़ते चले जाएं, राइट आए, इस रिलाक्सिंग, राइट आए इस रिलाक्सिंग, दाएं आख शिथिल हो रही है, रिलाक्स हो रही है, राइट आए, इस रिलाक्स्ट, दाएं आख पूरी तरह शिथिल हो चुकी है, रिलाक्स हो चुकी है, कुछ समय, कुछ शनों के लिए, इस शिथिल अवस्था में ठेहरे, स्थिल हो चुकी है, और इस समय अपना ध्यान बाई आख पर लेकर आएं और दाई और बाई आख के अंतर को महसूस करें राइट आए एक रिलाक्स्ट स्टेट में हैं लेफ्ट आई अभी शिथिल नहीं हुई है इसे कंपेर करें इस शिथिल अवस्था को याद रखें और बहुत धीरे से इस तक ये को राइट आई के नीचे से निकाल लें और इसे लेफ्ट आई के नीचे ठीक पीछे रख दें आपकी लेफ्ट आई बाई आँख इस समय पूरी तरह सुरक्षित है इस आग के भार को तकिये पर छोड़ते चले जाएं सारे तनाओं को ढीला कर दें लेफ्ट आई के बजन को वेट को इस तकिये पर महसूस करें लेफ्ट आई इस रिलैक्सिंग बाई आँख शितिल हो रही है रिलैक्स हो रही है इस तकिये की बिलू की सॉफ्टनेस को महसूस करें आँखों के ठीक पीछे आँखों को ढीला छोड़ते जाएं लेफ्ट आई इस रिलैक्सिंग बाई आँख शितिल हो रही है रिलैक्स हो रही है अपने आप को इस आख के तनाओं को छोड़ने के लिए पूरी सोतंत्रता दें अनुमती दें लेफ्ट आई इस रिलैक्सिंग बाई आँख शितिल हो रही है रिलैक्स हो रही है आई इस रिलैक्सिंग अई रिलैक्सिंग माई आँख अब पूरी तरह शिथिल हो चुकी है, रिलैक्स हो चुकी है कुछ समय इस शिथिल अवस्था में ठहरे, इसे याद रखे, इसे गहराई से महसूस करे दोनों आँखें पूरी तरह शिथिल हैं, दोनों अब आपको एक ही तल पर महसूस होंगी आँखों के साथ साथ अब पूरा चेहरा और पूरा शरीर शिथिल हो गया है इस समय आखें मन के नियंतरन से मुक्त हैं, शरीर और श्वास मन के नियंतरन से मुक्त हैं, स्वतंत रहें शरीर में गहरी शिथिलता है और साथी साथ आप बिना किसी प्रेत्न के भीतर और बाहर जाग रूखें इस कहन, शान्त, शिथिल और जागरु कवस्था को याद रखें अपना ध्यान धीरे धीरे अपनी शरीर की संवेदनाओं पर ले आएं हाथों की उंगलिया, पैरों की उंगलिया, शरीर का वजन, श्वास और बहुत धीरे-धीरे अपने हाथों की उंगलियों में थोड़ी-थोड़ी गती दें, पैरों की उंगलियों में गती दें अपनी आखों को उनके अनूठे कार्रे के लिए धन्यवाद दें, आभार व्यक्त करें और दुनों हाथों को जोड़ लें और उसे आपस में रब करें और यह जो उश्मा उत्पन हुई है हाथों में, हाथों को रगड़ने से, उसे बहुत धीरे से आखों की पुद्लियों पर लगा लें और अपना समय लेते हुए, धीरे धीरे वापस आ जाएं एकदम ना उठें, एक तरफ करवट लें, हाथों के सपोर्ट से धीरे धीरे उपर की और आएं अपना समय लेते हुए, वापस आ जाएं यह विधी आप रोज कर सकते हैं, प्रते दिन इसे कम से कम दो सप्ता पंदरा दिन प्रयोग करें कहरे जाने के लिए कर दो समय यह विन्वे इसनी आप झाहोँ झाल झाल